नमस्कार दोस्तो बिहार एक्स्प्रेस में आप सभी का सवागत है दोस्तो सहरसा फषोडवीज गंज और दर्भंगा फषोडवीज गंज ट्रेन को लेकर सुपोल के सांसत दिलेशवर कामित ने पर्मुकता से अपनी मांग रखी स्पीकर के सामने और इतना ही नहीं बलके जो सहरसा तक इंटर सीटी चलती है उसको सुपोल सराइगर के रास्ते फोरबीज गंस से चलाने की बात कही और वैशाली एक्सप्रेस को सराइगर से चलाने की बात कई सारी ट्रेनों की उन्हेंने बात की है आगे हम उनकी बैट भी सुनवाएंगे आपको और साथ ही परताब गंज भीम नगर बतनहा रेल खंड के बारे में भी उन्होंने अपनी मांग परमुकता से रखी है उन्होंने कहा कि सुपोल अरिया जो नई रेल खंड है जिसको 235 करोर रुपे मिला है वो भी राशी जल्दी मुहया की जाए ताकि उसका काम जल्द से जल्द पूरा हो सके तो बिना टाइम वेस्ट करें आपको हम सुनवाते हैं वो बायट जो उन्होंने लोग सभा में रखी पूरा किया जया है महोद है 86 बर्स के बाद मित्रांचल तथा कोशी प्रवंडल को जोड़ने के लिए कोशी ब्रिज पर रेल परिचारल प्रावर्म हुआ लगभा दो बर्स हो गए कि तो आज तक इस जिल्ले को राज की राजधानी पत्रा तथा देश की राजधानी दिल दिली तथा इस कैख क fluct구 को देश के अन्य भागों से रेल सेबा से जोरा नहीं गया मततीन जोरा ट्रेंड पैसंद्याह ट्रेंट चल रही है जो सहर्चा से लेके दरभंगा कैंजिंव क्या इसे इसे पिए में चल रही है महोद है मैं समसर प्रमर मांक परता हूँ दानाः प स्थिर्पन को भाया सुपोल सराइगा जंजारपूर दर्भंगा होते हुए पत्ना तथा नई दिली परचालन किया जाए इससे इस्थिमाबर्ती छेत्र के लोगों को इसका लाब मिलेगा तथा कठ्यार बरोनीगरी रेल खंड पर भी भार कम होगा ट्रेम संख्या 1333332 जो पत्ना इंटर सीटी चलती है इंटर सीटी एक्सप्रेज जो पत्ना से सहरसा तक आती है उसे फार्विस घंस तक बिस्तार किया जाए महोदे सामरी द्रिश्टी से महत्पूर्ण रेल लाइंग जो प्रताब गर प्रताब गर से भीम गर भीम लेगर बतनाहा 57 किलोमीटर उन करना नहीं परेगा और उस चेत्र के सीमावर्ती चेत्रों को इसका लाब मिलेगा तो इसकी इसका सर्वे करा के जल जिसल रेल परिचालन के लिए आवश्य करवाई किया जाए महोदे पुर्मद रेलवे से के ललित ग्राम से फार्विस घंस तक अमान परिवर्तन का काम भाया सराइगर जंजारपूर तथा दर्भंगा होते हुए दिल्ली ले जाने से समय और दूरी की बचत होगी और साथ ही साथ उस चेत्र के करीब पांच साथ जीलों के लोग को इसका फायदा बिलेगा बहुत बहुत धन्युक्त श्री रमेश विदूडी जी